Welcome friends, आज के इस वीडियो में बात करेंगे Nalanda विश्वविद्यालय से रिलेटेड एक इन्फॉर्मेशन की। ऑनलाइन एवं ऑफलाइन जो एडमिशन हो रही है उसी से रिलेटेड ये जो इन्फॉर्मेशन है आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। वैसे स्टूडेंट जो ओपन यूनिवर्सिटी जो है Nalanda university से इंटरेस्टेड है किसी भी कोर्स को करने के लिए, तो उनके लिए ये वीडियो हेल्पफुल है। आइए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे इस चैनल को मुझसे जुड़े रहने के लिए, ताकि सभी अपडेट आपको समय पर और आसानी से मिलती रहे। ये जो इन्फॉर्मेशन है इसकी मैंने पहले भी इमेज जो है शेयर की थी, पोस्ट की थी और वीडियो भी अपलोड की थी। आज फिर से मैं एक बार डिस्कस कर देती हूँ। वर्ष 2022 के शैक्षणिक सत्र के निम्नलिखित जो विषयों में नामांकन प्राप्त करने हेतु 5/7/2022 को जो नोटिस आई थी इसे लेकर के 31/8/2022, मतलब 5 जुलाई से 31 अगस्त के बीच में आप ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी भी तरह से सिर्फ अवकाश के दिनों को छोड़कर, मतलब जिस दिन छुट्टी है उसको छोड़ करके आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। निम्नलिखित सभी पाठ्यक्रम जो है एवं यूजीसी से मान्यता प्राप्त है, ये पूरा तरह से यहाँ पे क्लियर किया गया है। अभी हम लोग बात कर लेंगे कि पाठ्यक्रम की बात करेंगे, कौन-कौन से कोर्सेज में आप एडमिशन ले सकते हैं। वहीं पर हम लोग ये भी देखेंगे कोर्स फी कितना है प्रति वर्ष, मतलब पर ईयर कितना फीस लगेगा। दोनों की बात हम लोग यहाँ पर करेंगे। जितने भी कोर्सेज को यहाँ पर दिखाया गया है सभी को अच्छी तरह से डिस्कस करेंगे। यहाँ है आपका जो है स्नातकोत्तर, मतलब पीजी के लिए अगर हम लोग पोस्ट ग्रेजुएट की बात करें तो एमए यहाँ पर सबसे पहले जो है कला का एमए जो है उसमें अर्थशास्त्र, शिक्षा, ये सभी आप अपना इसमें सब्जेक्ट देख लीजिएगा। इतिहास, राजनीतिक विज्ञान, लोक प्रशासन, उर्दू, ग्रामीण विकास, संस्कृत, समाजशास्त्र, गृह विज्ञान, डिजाइन, ये सब मैनेजमेंट वगैरह है। सभी का जो है 5600 रुपीज़ जो है वो पर ईयर फ़ी है। एमकॉम है जिसका भी सेम है 5600 पर ईयर। एमएससी की अगर बात करें जिसमें आपका बॉटनी से वनस्पति विज्ञान, भूगोल, गणित, भौतिकी विज्ञान, जंतु विज्ञान, मतलब हिंदी में है यहाँ पर, इन्वायरमेंटल साइंस, होम साइंस, ये सभी का जो है इसका भी सेम है 5600 पर ईयर एक साल का। मास कम्युनिकेशन एंड जर्नलिज्म का अगर हम लोग बात करें तो उसका 6400 है। एमसीए की अगर बात करें, अगर आप एमसीए करना चाहते हैं तो उसकी अगर फ़ीस की हम लोग बात करें तो इसकी फ़ीस जो है वो 20,000 है, 20,000 रुपये पर ईयर है। एक साल के लिए 20,000 आपको पे करना होगा।
वहीं पर अगर आप पुस्तकालय एवं सूचना विज्ञान, जिसको हम लोग एम एल आई एस बोलते हैं, उसके लिए आपको बारह हज़ार चार सौ रुपये पर ईयर देना होगा। ओपन यूनिवर्सिटी का है ये, आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहे हैं, यहाँ पर था। अब हम लोग डिप्लोमा पाठ्यक्रम जो है, पीजी डिप्लोमा पाठ्यक्रम उसे करेंगे, उसका बताएंगे फीस क्या है। तो मार्केटिंग मैनेजमेंट, उसके बाद आपका है financial management, Hindi English translation, इन सभी का कोर्स के लिए आपको सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड पे करना है पर ईयर। सभी का एडमिशन जो है ये ओपन है अभी, इन सभी में आप अप्लाई कर सकते हैं। यौगिक स्टडीज़, पत्रकारिता एवं जनसंचार, information and public relations, human resources management, सबका जो है आपका यहाँ पर सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड है। ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट नाइन थाउजेंड two hundred. स्नातक पाठ्यक्रम की अब हम लोग जो बात करते हैं तो उसमें कला प्रतिष्ठा मतलब बीए ऑनर्स जो है, इतिहास, राजनीति विज्ञान, अर्थशास्त्र, हिंदी, समाजशास्त्र, शिक्षा, पर्यटन, सोशल वर्क, उर्दू, मनोविज्ञान, गृह विज्ञान, भूगोल, लोक प्रशासन, ये जितने भी यहाँ पर दिए गए हैं सभी का यहाँ पर three thousand two hundred rupees per year है। विज्ञान जो बीएससी ऑनर्स से है, जिसमें आपका botany, chemistry, maths, physics, zoology, भूगोल या गृह विज्ञान, योग, ये सभी है, इसका भी है three thousand two hundred per year. Journalism and mass communication B J M C honours अगर है तो थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। योग बी ए बी एस सी जो है ऑनर्स वो थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। वाणिज्य प्रतिष्ठा मतलब B com honours three thousand two hundred. Business administration मतलब बी बी ए या फिर बी सी ए, ये सभी के लिए बी एल आई एस जो है सभी के लिए आपको सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ये दोनों के लिए, और इसके लिए सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड जो है वो पे करना है। आगे और भी कोर्सेज की फ़ी देख लेंगे, फिर हम लोग देखें कि एडमिशन की ऑनलाइन ऑफलाइन प्रोसेस वगैरह क्या है। सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स हमारे इस चैनल को मुझसे जुड़े रहने के लिए, ताकि सभी अपडेट आपको आसानी से मिलती रहे। साथ ही अगर किसी भी तरह की कन्फ्यूज़न हो, किसी भी तरह की डाउट हो तो आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं मुझसे। I hope आपका जो इशू होगा वो सॉल्व किया जाएगा। इंटरमीडिएट पाठ्यक्रम का अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो टू थाउजेंड फोर हंड्रेड यहाँ पर है। कला, विज्ञान, वाणिज्य किसी में भी। सर्टिफिकेट पाठ्यक्रम जो नौ माह का कोर्स होता है उसमें यहाँ पर बहुत सारे आपके कोर्स दिए गए हैं, सभी का यहाँ पर फ़ी दिया गया है, सभी का टू थाउजेंड टू हंड्रेड मतलब बाईस सौ रुपये जो है ये पूरा यहाँ तक आपका तेईस नंबर तक जो है यहाँ तक आपका 21 नंबर तक आपका है। उसके बाद इंटीरियर डेकोरेशन के लिए 6800 है। Computer networking routing and switching के लिए fifty thousand fifteen thousand two hundred है। यहाँ पे आपको दिख भी रहा होगा, आप इसको देख लीजिएगा। ये आपका सर्टिफिकेट पाठ्यक्रम है नौ माह का। हिंदी में थोड़ा कन्फ्यूज़न है इसलिए इग्नोर प्लीज़। नामांकन से संबंधित परामर्श के लिए आप इस नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं, ईमेल भी कर सकते हैं, या फिर आप हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं। नाउ अब हम लोग बात करेंगे कि जो फॉर्म फिलअप आपको करना है तो उसकी दो प्रोसेस है, ऑनलाइन या ऑफलाइन। तो दोनों ही प्रोसेस को आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, प्रथम विधि और द्वितीय विधि के से। पहला जो विधि है, इस विधि के अंतर्गत विद्यार्थी जो है नामांकन लेने के लिए नालंदा ओपन विश्वविद्यालय के अधिकृत जो वेबसाइट है W W W dot Nalanda open university dot com and W W W dot N O U dot A C dot in पर दिए गए जो लिंक है उसका उपयोग करेंगे। अगर आपको लिंक नहीं अवेलेबल हो रहा है तो कमेंट कीजिएगा, मैं आपको डायरेक्ट लिंक दे दूंगी जिससे आप क्लिक करके पहुंच सकते हैं अपने फॉर्म तक। इसके इतर कोई अन्य वेबसाइट या लिंक के माध्यम से अनुपालन करते हुए online form भरने से, मतलब कि अगर आप इसके अलावा कोई और लिंक से जा कर के फॉर्म फिल कीजिएगा तो उसके लिए यूनिवर्सिटी जिम्मेदार नहीं होगा। विद्यार्थीगण नालंदा ओपन विश्वविद्यालय के वेबसाइट पर दिए गए आवश्यक निर्देशों का अनुपालन करेंगे, ये कहा गया है, करते हुए ही ऑनलाइन नामांकन फॉर्म भरेंगे तथा उसी माध्यम के अंतर्गत ऑनलाइन भुगतान सुनिश्चित करेंगे। जैसा बताया गया है सेम उसी तरह से पेमेंट भी करना है। बैंक या एसबीआई कलेक्ट के माध्यम से भुगतान स्वीकार नहीं किया जाएगा। विद्यार्थीगण औपबंधित नामांकन प्राप्त होने के उपरांत क्या होगा, registration slip and fee receipt का प्रिंट आउट निकालकर, जो प्रिंट आउट होगा उसको निकाल करके पास में रख ले, ताकि मूल प्रपत्रों के सत्यापन हेतु जब आपको विश्वविद्यालय मुख्यालय में बुलाया जाएगा तब रजिस्ट्रेशन स्लिप एवं फी रिसिप्ट को साथ लेकर के जाना होगा। उल्लेखनीय है कि प्रपत्रों के सत्यापन के उपरांत ही नामांकन स्वीकृति प्रदान किया जाएगा। मतलब कि आपका जो प्रपत्र है, फॉर्म है, वो उसका सत्यापन हो जाएगा, उसके बाद ही जो है स्वीकृत किया जाएगा एडमिशन। नामांकन स्वीकृति की सूचना भी मोबाइल ईमेल के द्वारा ही दी जाएगी। अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर बिल्कुल सही सही दीजिएगा। प्रपत्रों की कमी या जाली फेक प्रपत्र अपलोड किए जाने की स्थिति में नामांकन तत्काल जो है रद्द कर दिया जाएगा। नामांकन राशि स्वतः जब्त हो जाएगी। इस पूरी प्रक्रिया में किसी भी स्तर पर गलती के लिए सीधे तौर पर आप जिम्मेवार होंगे, यूनिवर्सिटी जिम्मेदार नहीं होगा। ये था ऑनलाइन प्रोसेस। नाउ अब हम लोग बात करते हैं दूसरी विधि जो ऑफलाइन है। इस विधि के अंतर्गत विद्यार्थी नामांकन हेतु प्रोस्पेक्टस 2022 की प्रति एडमिशन फॉर्म सहित पाँच सौ रुपये का बैंक ड्राफ्ट जमा करके विस्कोमान भवन, ये देख लीजिए कहाँ पर है, विस्कोमान भवन अवस्थित विश्वविद्यालय के मुख्यालय कार्यालय अथवा किसी भी अध्ययन केंद्र से प्राप्त कर सकते हैं। किसी भी अध्ययन केंद्र में जहाँ पर इग्नू का होगा वहाँ से, जिसे भरकर दिनांक 31 आठ 2022 तक नामांकन कराया जा सकता है। फॉर्म पाँच सौ रुपये का लेना है आपको। फी जमा करने के, बैंक ड्राफ्ट जमा करने के बाद ही तो आपका जो भी कोई भी अध्ययन केंद्र है वहाँ से आप ले सकते हैं। नामांकन के समय बैंक ड्राफ्ट के माध्यम से निर्धारित कोर्स फी जमा करना अनिवार्य है। बैंक ड्राफ्ट किसी भी बैंक का Nalanda open university payable at Patna के नाम से बना होना चाहिए। उपयुक्त के अतिरिक्त पटना अवस्थित Bihar state cooperative bank Bankipur के खाता संख्या इतना अथवा इंडियन बैंक के खाता संख्या इतना में नालंदा ओपन विश्वविद्यालय के नाम से पाँच सौ रुपये की राशि जमा करके प्रोस्पेक्टर की प्रति विश्वविद्यालय मुख्यालय से भी प्राप्त की जा सकती है। विद्यार्थी अपनी सुविधा अनुसार अपना भरा हुआ एडमिशन फॉर्म तथा कोर्स फी का बैंक ड्राफ्ट विश्वविद्यालय मुख्यालय तथा विश्वविद्यालय के किसी भी अध्ययन केंद्र पर जमा कर सकते हैं। निर्धारित शुल्क के से कम या अधिक का ड्राफ्ट किसी भी स्थिति में स्वीकार नहीं किया जाएगा। जितना निर्धारित है उतना ही दीजिएगा, उससे कम या ज़्यादा नहीं लेगा। विश्वविद्यालय के अध्ययन केंद्र जिला मुख्यालयों, केंद्र अनुमंडल मुख्यालय के अंगीभूत विश्वविद्यालय तथा प्रखंड स्तर पर चुने हुए प्लस टू स्तरीय विद्यालयों में अवस्थित है, जिसकी सूची प्रोस्पेक्टस एवं वेबसाइट पर देखी जा सकती है। आई होप फ्रेंड्स आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे इस चैनल से जुड़े रहने के लिए। साथ ही एक इंपॉर्टेंट बात है कि यहाँ पर सभी पाठ्यक्रमों के नामांकन शुल्क में 25% जो है वो महिलाओं को छूट दी गई है। तो जो भी फीमेल्स है उनको 25% जो है एडमिशन फ़ीस में, नामांकन फ़ीस में छूट दी गई है, तो ये ध्यान रहे। आई होप फ्रेंड्स आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। किसी भी तरह की डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछे। थैंक यू सो मच और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पे होनी चाहिए। Bye bye.